Hello दोस्तों, स्वागत है आपका हमारे एक नए video में। दोस्तों आज मैं आपको Super TET के वो पांच सवाल बताऊंगा जो परीक्षा की दृष्टि से बहुत ही ज़्यादा महत्वपूर्ण है। ठीक है दोस्तों, इसमें आप CTET और UPTET भी ऐड कर लीजिए। ठीक है दोस्तों, इसमें छः से लेके जो भी आप टीचर अगर बनना चाह रहे हैं या फिर टीचर हैं तो आपको ऐसे सवाल आने चाहिए। ठीक है दोस्तों, इसमें सबसे पहला सवाल देख लेते हैं। एक सात एक पाँच पॉइंट दो सात एक में सात के स्थानीय मानों का अंतर पता करना है। ठीक है दोस्तों, इसमें सबसे पहले हम लोग संख्या लिख लेते हैं एक सात एक पाँच पॉइंट दो सात एक। ठीक है, इसमें सात का sthaniya man पता करना है। ठीक है, तो इसमें क्या करेंगे, एक ये रहा सात और एक ये रहा, एक पॉइंट के बाद लगा हुआ है और एक पॉइंट से पहले है। ठीक है, पॉइंट से पहले वाला जो sthaniya man वो बहुत ही ज़्यादा सरल है। ठीक है, तो इसमें सबसे पहले क्या करेंगे, इस तरीके से लाइन कर देंगे। ऐसा आप सिर्फ रफ में करिए अगर आपके सामने ही ऐसा सवाल आ गया। ठीक है दोस्तों, इसमें सबसे पहले हम लोग क्या करेंगे, ये जो सात है यहाँ पे हम लोग पॉइंट के बाद वाला अगर निकालना है तो क्या करेंगे, सबसे पहले हम लोग पॉइंट लगा देंगे। ठीक है, और इस वाले जो सात लिखा हुआ है इससे पहले जितनी भी संख्याएं होंगी उनको हम लोग जीरो लिख देंगे। तो सात से पहले एक ही संख्या है, ठीक है, तो हम लोग सिर्फ एक जीरो लिखेंगे और यहाँ पे हम लोग सात लिख देंगे। ठीक है, यहाँ पे क्या लिख देंगे, सात लिख देंगे। अब यहाँ का हम लोगों को sthaniya man पता चल गया। ठीक है, अब इस वाले सात की बात कर लेते हैं, ये बहुत सरल है, इसमें पॉइंट की बात नहीं करेंगे, इसमें पॉइंट को हम लोग देखेंगे तक नहीं, अगर हम लोग पॉइंट से पहले वाला sthaniya man निकाल रहे हैं तो। तो यहाँ पे हम लोग क्या करेंगे, सात लिख देंगे सबसे पहले, ठीक है, और बाद वाली संख्याएं देंगे, इसमें देखेंगे। ठीक है, इसमें पहले वाली संख्याएं देखते थे, इसमें बाद वाली संख्याएं देखेंगे। तो कितनी संख्याएं हैं, दो संख्याएं हैं, तो दो जीरो हम लोग बढ़ा देते हैं। ठीक है, तो इसका sthaniya man सात सौ हो गया और इसका sthaniya man पॉइंट जीरो एक हो गया। ठीक है, एक बात और समझने की है, अगर ऑप्शन में ऑप्शन में अगर ये आ जाए तो देखिए पॉइंट जीरो सात, इसका अगर हम लोग दशमलव हटाएंगे तो क्या करना पड़ेगा, एक दो, दो संख्या हैं तो दो जीरो बढ़ा देते हैं, तो यहाँ पे हम लोग पॉइंट हटा देंगे। ठीक है ना। अब ये जो सात है, इस सात की जगह हम लोग एक लिख देते हैं और एक बटे सौ, ऐसा भी आपके सामने ऑप्शन हो सकता है। अब ये पता करने के लिए कि ये पूछा जा सकता है कि सात का sthaniya man क्या होगा, तो एक बटा सौ होगा। सात का sthaniya man क्या होगा, एक बटा सौ होगा। और ऐसे भी अगर पूछ दिया जाए तो आप ऐसे बता दीजिए, ज़्यादातर ऐसे पूछा जाता है। ठीक है, तो हम लोगों को अंतर पता करना है, तो सबसे बड़ी संख्या ये है सात सौ माइनस पॉइंट जीरो सात, इसका हम लोग करेंगे तो कौन सी संख्या आ जाएगी, छः नौ नौ पॉइंट नौ तीन, ठीक है, ये आपका आंसर आ जाएगा। दूसरा सवाल देख लेते हैं। इस वाले सवाल में क्या है, इस संख्या का पाँच के sthaniya man और इस संख्या में क्या है, सात के sthaniya man का अंतर पता करना है, ठीक है। तो सबसे पहले हम लोग इस वाली संख्या का निकाल लेते हैं। पहली संख्या का दो नौ पाँच जीरो तीन, ठीक है। तो पाँच के sthaniya man निकालना है, ठीक है। और यहाँ पे एक संख्या क्या हो गई, ये हो गई तीन दो जीरो सात और एक, ठीक है। इस संख्या में पाँच का sthaniya man पता करना है। तो पाँच के sthaniya man को पता करने के लिए क्या करते हैं, देखिए जो प्रोसेस है वो प्रोसेस क्या है, इस तरीके से है। तो पाँच लिख देते हैं, ठीक है। इसके आगे या तो आप डायरेक्ट दो जीरो बढ़ा दीजिए, अगर प्रोसेस से करना चाह रहे हैं, जैसे आपको छोटे, जब भी आप छोटे बच्चों को पढ़ाएंगे उस तरीके से, तो इसमें क्या करेंगे, इकाई दहाई, तो यहाँ पे क्या करेंगे, सौ का गुणा कर देंगे, ठीक है ना। तो यहाँ पे जो संख्या आ जाएगी वो क्या आ जाएगी, पाँच सौ आ जाएगी। अब यहाँ पे इस वाली संख्या में सात का Ankit Man पता करना है, Ankit Man, इसी Ankit Man को जातीय मान भी कहा जाता है। आप कंफ्यूज ना होना, इसी संख्या को क्या जातीय मान भी कहा जाता है। तो सात का जो Ankit Man वही संख्या होती है, सात का जो जातीय मान होता है या Ankit Man होता है वही संख्या होती है, ठीक है। तो पाँच सौ में से सात घटा देंगे तो कितना आ जाएगा, चार सौ तिरानवे, ठीक है। ये आपका आंसर हो जाएगा, ठीक है दोस्तों। तीसरा सवाल देख लेते हैं। ये वाला सवाल भी बहुत ज़्यादा पूछा जाता है और बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, यहाँ पे आप इंपॉर्टेंट लिख सकते हैं, ठीक है दोस्तों। इसमें सबसे पहले क्या क्या है, संख्या एक सौ पाँच के गुणनखंडों की संख्या बताइए, गुणनखंडों की संख्या बताइए। तो देखिए यहाँ पे क्या है, एक सौ पाँच है, एक सौ पाँच के सबसे पहले हम लोग गुणनखंड कर लेते हैं, ठीक है। यहाँ पे एक सौ पाँच लिख देते हैं, तो यहाँ पे किससे जाएगा, पाँच से चला जाएगा, तो पाँच कर देते हैं, तो पाँच दूनी दस और पाँच एकम पाँच, तीन से चला जाएगा, तीन सत्ते इक्कीस, यहाँ पे सात से जाएगा, क्या हो जाएगा, सात एकम सात, तो तीन गुणे पाँच गुणे सात या पाँच गुणे तीन गुणे सात भी कर सकते हो, ऐसा कुछ भी नहीं है, ठीक है दोस्तों। तो इसमें क्या है, तीन गुणे पाँच गुणे सात। अब हम लोगों को ये देखना है कि इसके ऊपर घात क्या है। इसके ऊपर घात दोस्तों क्या मानी जाती है, एक मानी जाती है, ठीक है। इसके ऊपर जो घात मानी जाती है वो एक मानी जाती है। इसी एक घात में दोस्तों, इसी एक घात में क्या करेंगे हम लोग, एक और जोड़ देंगे, ठीक है ना। तो यहाँ पे एक घात ये हो गई, प्लस एक लिख देंगे, ठीक है। यहाँ पे गुणा का चिन्ह लगा है तो गुणा लगा देंगे, यहाँ पे फिर से एक प्लस एक फिर ऐड कर देंगे, ठीक है। यहाँ पे फिर गुणा कर देंगे, यहाँ पे एक है, सेम प्रोसेस करेंगे, वन प्लस वन, ठीक है, और इस तरीके से हम लोग लिख देंगे। तो यहाँ पे दो गुणे दो गुणे दो, तो दो का क्यूब या फिर दो का गुणा अगर दो में चार, चार दूनी आठ, यानी कि यहाँ पे आ जाएगा आठ, यही आपका आंसर होगा। तो 105 के जो गुणनखंडों की संख्या है वो कितनी है, वो आठ है, ठीक है ना। तो ऑप्शन नंबर ए आपका ठीक है। चौथा सवाल देख लेते हैं, ये भी सवाल इंपॉर्टेंट है दोस्तों। इसमें सबसे पहले हम लोगों को क्या सबसे बड़ी भिन्न और सबसे छोटी भिन्न में अंतर पता करना है। तो यहाँ पे आप इंपॉर्टेंट लिख लेना, अगर इस तरीके का सवाल नहीं आया तो ये ज़रूर आ सकता है कि इसमें छोटी भिन्न या बड़ी भिन्न बताइए, ठीक है ना। तो इसमें या फिर ये आ सकता है कि सबसे छोटी भिन्न और बड़ी भिन्न को क्या है, इसमें आरोही या अवरोही क्रम को ये भिन्न दे दी जाएंगी और क्या कहा जाएगा कि आरोही और अवरोही क्रम में लिखिए, ठीक है। तो सबसे पहले हम लोग ऊपर क्या लिखते हैं, जीरो कर लेते हैं, यहाँ भी जीरो बढ़ा लेंगे और यहाँ भी जीरो बढ़ा लेंगे और फिर तीन से भाग दे देंगे। जीरो इसलिए कि भाग देने में थोड़ी सी आसानी हो जाए। तो तीन छिंगे अठारह, तो यहाँ पे पॉइंट लगेगा अब, ठीक है ना। यहाँ पे क्या है, पाँच छक्के तीस, ठीक है। तो यहाँ पे क्या आ रहा है, आठ एकम आठ, आठ दूनी सोलह, आठ तीन चौबीस, आठ चौक बत्तीस, आठ पंच चालीस, आठ छः अड़तालीस, तो यहाँ पे आठ छः अड़तालीस, यहाँ पे इन दोनों में टाई हो रहा है, ठीक है ना। तो यहाँ पे हम लोग निकाल लेते हैं, ठीक है। तीन छिंगे अठारह आ रहा था, तो यहाँ पे अठारह यानी कि दो नीचे आएगा, तो यानी कि फिर से तीन छिंग अठारह, ठीक है ना, और फिर से तीन छिंगे अठारह आ जाएगा, ठीक है ना दोस्तों। तो इसमें छः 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 बढ़ता चला जाएगा, तो फिर तीन छिंगे अठारह कर दीजिए, ठीक है। अब यहाँ पे क्या आ रहा है कि आठ छिंगे अड़तालीस हो रहा था, तो यहाँ पे पॉइंट लगाया और दो जीरो, आठ एकम आठ, आठ दूनी सोलह, आठ दूनी सोलह आ गया था, तो बीस में से सोलह चला जाएगा तो कितना बचेगा, चार बचेगा। और फिर भी अगर यहाँ पे कोई भी अगर संख्या या जीरो नीचे उतारी जाएगी तो यहाँ पे जीरो आ जाएगा। वैसे यहीं पे आपको आंसर पता चल गया था, क्योंकि यहाँ पे देखिए एक संख्या ये आपके पास, एक ये और एक ये, यहाँ पे लिख देते हैं सिक्स पॉइंट सिक्स सिक्स सिक्स, ठीक है। ये पहली भिन्न का इधर का, ठीक है, छः आया था, इसका पूरा पूरा कट गया था, और ये वाली जो संख्या है ये बाद वाली है छः पॉइंट दो, ठीक है। दो ही कर दो या फिर दो जीरो आ जाएगा, बाद में जो संख्या बढ़ेगी वो पाँच बढ़ जाएगी, ठीक है। तो यहाँ पे क्या है, सबसे बड़ी भिन्न कौन सी है, छः पॉइंट सिक्स सिक्स सिक्स, क्योंकि यहाँ पे छः ज़्यादा है, यहाँ पे दो है, ठीक है ना। तो यहाँ पे सबसे बड़ी भिन्न ये है, फिर ये है और लास्ट में ये है। तो हम लोगों को क्या करना था कि जो सबसे बड़ी भिन्न है और सबसे छोटी भिन्न है, तो यानी कि सबसे छोटी भिन्न कौन सी है, ये वाली है, ठीक है। तो उसका अंतर पता करना है, तो ये हम लोग देख लेंगे, दो बटे तीन, ठीक है, माइनस, जब बड़ी भिन्न है तो बड़ी भिन्न से ही करेंगे, ठीक है, और तीन बटे पाँच, ठीक है। यहाँ पे क्या करते हैं, पंद्रह लिख देंगे और पाँच दूनी दस और यहाँ पे नौ, और ये आपका आंसर आ जाएगा एक बटा पंद्रह। आपका ऑप्शन नंबर ए सही है, ठीक है। पांचवा सवाल देख लेते हैं दोस्तों, ये भी सवाल बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। ये सवाल देखिए दोस्तों, या तो आप भिन्न में जोड़ लीजिए या फिर आप प्रतिशत में जोड़ लीजिए, ठीक है ना। तो जब भिन्न का चैप्टर होगा, कभी-कभार आपको भिन्न वाले चैप्टर में भी ऐसे सवाल देखने को मिल जाएंगे, ठीक है, और प्रतिशत वाला चैप्टर होगा उसमें भी मिल जाएंगे। तो यदि किसी भिन्न के अंश को बीस प्रतिशत कम कर दिया जाए और हर को दस प्रतिशत बढ़ा दिया जाए, ठीक है, तो क्या होगा, भिन्न का मान बताइए। यहाँ पे हम लोग भिन्न क्या है, भिन्न है कौन सी, एक्स बटे वाई, ठीक है, एक्स बटे वाई मान लेते हैं। तो यदि किसी भिन्न के अंश को बीस प्रतिशत कम कर दिया जाए, ठीक है, कम कर देते हैं, कितना हो जाएगा, गुणे कम का मतलब है सौ पे बात होती है, कम का मतलब यहाँ पे क्या हो जाएगा अस्सी, ठीक है, यहाँ पे हर है तो हर को क्या करेंगे, हर दस परसेंट बढ़ गया, ठीक है, तो यहाँ पे क्या हो जाएगा, सौ पे बात हो रही तो एक सौ दस बढ़ गया, बराबर दिए तो बढ़ा दिया जाए तो भिन्न का मान सोलह बटा पचपन हो जाएगा। तो यहाँ पे सोलह बटा पचपन भिन्न का मान हो जाएगा, सोलह बटा पचपन। अब हम लोग इसे जीरो से जीरो हटा लेते हैं। जब यहाँ पे पक्षांतर करेंगे, यहाँ पे क्या होगा, या फिर इसे हम लोग भाग देंगे, सॉरी इसे हम लोग जब भाग देंगे तो क्या हो जाएगा, सोलह बटे पचपन, ठीक है, तो यहाँ पे ग्यारह ऊपर चला जाएगा, आठ नीचे आ जाएगा, ठीक है, तो आठ दूनी सोलह, ग्यारह पचे पचपन, तो भिन्न कौन सी आ गई, दो बटे पाँच हो गई, ठीक है। तो जो भिन्न प्राप्त हुई, भिन्न का मान प्राप्त हुआ वो क्या हो जाएगा, दो बटे पाँच हो जाएगा। तो दो बटे पाँच ऑप्शन नंबर ए आपका ठीक है। पूरा वीडियो देखने के लिए दोस्तों आपका बहुत बहुत धन्यवाद।